Hi everyone, welcome back to the Knowledge Hub. आज हम नॉलेज हब के इस वीडियो में class 9th का जो motion चैप्टर है उसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। motion का यहाँ पे हम न्यूमेरिकल डिस्कस करेंगे, प्लस इसका कॉन्सेप्ट, प्लस जो इसके सारे फार्मूला उसके बारे में डिस्कस करते हैं करते हैं ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो आपको motion वर्ड से ही समझ में आ रहा होगा कि motion क्या है। motion जनरली आप जान ही रहे हैं कि कोई भी ऑब्जेक्ट का motion में है, मतलब गति में है, मतलब motion कर रहा है तो वो उसको motion. अब देखिए, कोई ऑब्जेक्ट अगर motion में है तो जाहिर सी बात है उसकी कोई speed होगी, प्रॉपर क्या होगा, speed होगा। अगर उसका अगर हमें speed निकालना है, मतलब वो कितने speed के एस आई यूनिट जो होता है speed का मीटर पर सेकेंड, मतलब हम इसको मीटर पर सेकेंड में ही निकालते हैं, ठीक, किलो किलोमीटर में नहीं, ठीक है, मीटर पर सेकेंड में, ठीक है। इसके एस आई यूनिट जो है मीटर पर सेकेंड है। अगर मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट है, सपोज that अगर वो उसकी speed ट्वेंटी, मतलब अगर वो सपोज that कोई ऑब्जेक्ट है उसका ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड की speed है एस, मतलब वो ऑब्जेक्ट हर सेकेंड में ट्वेंटी मीटर distance कवर कर रहा है, हर सेकेंड में ट्वेंटी मीटर क्या कर रहा है, वो distance कवर कर रहा है। तो ये कैसे निकला? ये निकला जनरली speed का जो फॉर्मूला होता है वो होता है speed is equal to होता है distance अपॉन टाइम, ठीक है। Distance upon time is equal to speed, मतलब अगर हमें motion निकालना है, motion में अगर हमें speed निकालना है तो उसका फॉर्मूला बेसिकली हो जाएगा speed is equal to total distance travelled upon total time taken. मतलब कोई ऑब्जेक्ट, कोई भी अगर ऑब्जेक्ट है, सपोज that वो एक पॉइंट से यहाँ तक गई, ठीक है, और इन दोनों के बीच का जो distance था ट्वेंटी मीटर था, ठीक है, और यहाँ से यहाँ जाने में इसको टू सेकेंड लगा, टू सेकेंड का टाइम लगा, तो इसकी जो speed हो जाएगी वो क्या हो जाएगा, speed is equal to होता है distance upon time, distance upon time. तो distance हो गया ट्वेंटी, जो टाइम लिया उसने यहाँ से यहाँ जाने के लिए, ए पॉइंट से बी पॉइंट तक जाने के लिए, वो लिया है टू, तो speed हो गया बेसिकली, इसको हम कट कर देंगे तो ये हो जाएगा टेन मीटर पर सेकेंड का, मतलब कि यहाँ से यहाँ तक का जाने का उसका speed था टेन मीटर पर सेकेंड। अगर दो सेकेंड कोई ऑब्जेक्ट है दो सेकेंड बीस मीटर चलता है तो हम ऐसे ही कैलकुलेट कर लेते हैं, मतलब हर मतलब हर सेकेंड तुम दस मीटर चल रहे हो, ठीक है। लेकिन अगर मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट है वो ए से बी पॉइंट गया, ठीक है, अब बी टू सी गया, अब सी टू डी बन गया, डी गया, तो मान लीजिए यहाँ पे इसका distance था ट्वेंटी, फिर यहाँ से यहाँ गया तो यहाँ से यहाँ की distance था मान लीजिए टेन मीटर, सारा मीटर में, ठीक है, और यहाँ से यहाँ तक मान लीजिए ट्वेंटी, ठीक है, मान लीजिए फिर ये फिर आ गया रिवर्स, तो मान लीजिए ट्वेंटी ट्वेंटी फिफ्टी फोर्टी, फिर यहाँ पे मान लीजिए टेन मीटर फिर मान लीजिए, मतलब इसने अब टोटल distance, अब देखिए अगर हमें speed निकालना है तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, टोटल distance ट्रैवल। तो टोटल distance कितना ट्रैवल कर रहा है, तो टोटल distance ट्रैवल कर रहा है बीस बीस चालीस, तो दस दस बीस, तो हो गया सिक्सटी मीटर का टोटल। मतलब जो distance है उसको एस से डिनोट करते हैं, ठीक है। distance को बेसिकली जो speed का फॉर्मूला होता है distance अपॉन टाइम, तो ये जो distance है इसको एस से डिनोट करते हैं। यहाँ पे जो एस हो गया वो हो गया सिक्सटी मीटर, और यहाँ से यहाँ तक मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक जाने में इसको टू मीटर लगा था, टू सेकेंड लगा था, यहाँ पे वन सेकेंड लगा था, यहाँ पे टू सेकेंड लगा था, फिर यहाँ पे वन सेकेंड लगा था, ठीक है। तो total time taken, total time कितना लगा, और टाइम को टी से ही डोनेट करेंगे, ठीक है। टाइम कितना लिखा यहाँ दो, दो चार पाँच एक छः, तो छः, छः सेकेंड लगा। तो इसकी speed क्या हो जाएगी, तो इसको इससे डिवाइड कर देंगे, तो ये हो जाएगा टेन मीटर पर सेकेंड की इसकी speed निकल गई, ठीक है। बहुत ही ईजी होता है speed निकालने का किसी ऑब्जेक्ट का। तो अब देखिए speed, इस चैप्टर में आप ज़्यादातर यहाँ पे speed और velocity में कंफ्यूज होते होंगे। तो हम speed और velocity में क्या मतलब क्या डिफरेंस है इसके बारे में हम आगे बताएंगे, ठीक है। पहले हम इससे रिलेटेड क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। और इसका जो प्रॉपर डिफरेंस क्या है speed और velocity का, उसको भी हम इसमें आपको एकदम मतलब आपको फिर दोबारा इसमें कोई भी डाउट नहीं रह जाएगा, ठीक है। तो एक बात आप याद रखिएगा कि अगर, अगर हम कह रहे हैं speed is equal to होता है टोटल distance ट्रैवल या टोटल टाइम टेकन, अगर कई कई ठो distance दिया है तो यहाँ टोटल distance को प्लस करेंगे, इसीलिए ये फॉर्मूला बन जाता है टोटल distance ट्रैवल। तो अगर कई ठो टाइम दिया, मतलब ए से बी गया, बी से सी गया, तो टोटल टाइम टेकन। और जनरली अगर एक ही distance दिया तो speed is equal to हो जाता है distance अपॉन टाइम, ठीक है। मतलब अब ये जो speed है, speed को हम v से डिनोट करते हैं। यहाँ आप velocity मत कंफ्यूज हो जाके। देखिए जनरली क्या होगा, velocity और speed में खाली एक डायरेक्शन का फ़र्क होता है, अभी हम आपको बताएंगे, बस उसमें एक डायरेक्शन इंक्लूड होता है, ठीक है। तो हम speed और velocity वर्ड इंटरचेंजेबली यूज़ कर सकते हैं, इसमें कोई गलत नहीं। अगर हम कहते हैं कि हमने यहाँ से अगर कोई शॉप में कहा हमारी velocity इतना है, ठीक है, तो इसको हम इंटरचेंजेबली यूज़ कर सकते हैं। बस फिर हम फिर आप कहोगे सर इसके बीच में distance क्या डिफरेंस क्या हुआ, डिफरेंस यही होगा कि जब हम velocity कहेंगे तो हम पर्टिकुलर डायरेक्शन कहेंगे, ठीक है। अभी हम आगे इसको समझाते हैं, पहले इससे रिलेटेड क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, ठीक है। अभी हम आगे समझाते हैं तो इसके जो बीच का जो डिफरेंस है आपको अच्छी तरीके से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो आपको ये बात समझ में आ गया ना, speed को भी हम v लिखेंगे, ठीक है, v। तो कंफ्यूज मत होइएगा कि अरे सर आप speed पढ़ा रहे तो कहाँ से velocity पे चले गए। तो आइए इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन देख लेते हैं, ठीक है।
ये जो क्वेश्चन है आपका बेसिकली जो class 9th का आपका motion चैप्टर है उसमें एग्जाम्पल नंबर 1 ले, हम इसमें जो है प्रॉपर जो एग्जाम्पल है उसको भी डिस्कस करेंगे, प्लस जो क्वेश्चंस हैं और बीच-बीच में जो क्वेश्चंस है उसको भी डिस्कस करेंगे। लेकिन पहले एक बार हम क्या है, क्या करेंगे, speed, velocity plus acceleration, acceleration क्या है, चेंज इन velocity, ठीक है, इसके बारे में हम बता देंगे। जैसे एक बार हम आपको, क्योंकि acceleration में देखा बहुत लोगों को डाउट हो जाता है। acceleration बेसिकली हो गया कि आपकी velocity कितने दर से इंक्रीज कर रही है। मान लीजिए सपोज that ए से बी पॉइंट गया आपने, ए से बी, ठीक है, तो अगर यहाँ इन दोनों के बीच में ट्रैवल करने का, आ, का आपका acceleration है 10 मीटर पर सेकेंड का, इसका मतलब ये हुआ कि आपका हर सेकेंड यहाँ पे 10 मीटर आपकी जो speed है बढ़ रही है। मतलब हर सेकंड, मान लीजिए आप स्कूटर चालू करें, अब आपके बगल में we mart है, कोलकाता बाजार है, वहाँ आप ट्रैवल करने गए, तो अगर हमने कहा कि आपका जो acceleration लग रहा है वो 10 मीटर पर सेकेंड का है, ठीक है, ठीक है। अब देखिए जैसे इसमें हो जाता है कि आपकी गाड़ी क्या थी, मान लीजिए थी खड़ी थी, ठीक है, रेस्ट पे थी, तो आप रेस्ट पे थी तो जाहिर सी बात है आपकी इनिशियल velocity 0 रहेगा, जिसको हम यू से डिनोट करते हैं, हम आगे बताएंगे। बस हम थोड़ा सा आपको ताकि हम बता सके कि हम आपको आ, आगे इसको अच्छे से आपको बताएंगे, ठीक है, ताकि आपको, क्योंकि बहुत लोग स्किप कर देते हैं तो उनके लिए हम क्लियर कर दें कि अगर आप हमारे साथ आगे बने रहेंगे तो आपको इससे रिलेटेड सारी डाउट क्लियर हो जाएंगे। मान लीजिए अगर आपने बाइक स्टार्ट किया वो रेस्ट में, तो आपका इनिशियल velocity 0 मीटर पर सेकेंड का है, लेकिन आपका, आपने यहाँ से we mart गए, we mart visit करने जा रहे हैं, ठीक है, we mart visit करने जा रहे हैं और we mart visit करने तक आपकी जो velocity है, ठीक है, velocity जो है 60 मीटर पर सेकंड, मतलब आपकी speed इतना बढ़ गया, और इसको बढ़ने में मान लीजिए आपको 3 सेकंड लगा, ठीक है, थ्री सेकंड, थ्री सेकंड, ठीक है, 3 सेकंड में आप पहुंच गए हैं यहाँ पे, और आपका जब यहाँ पहुँचे तो आपकी speed यहाँ से यहाँ जाने में आपको 3 सेकंड लगा, लेकिन आप यहाँ पे जब पहुँचे, पहुँचे जो आपकी फाइनल velocity थी जिसको v कहते हैं वो 60 मीटर थी, तो acceleration कितना होगा, final velocity minus initial, v minus u upon t, ठीक है। अब अगर इधर माइनस भी ना करे तो भी निकल जाए, क्योंकि ये तो जीरो में है ऑलरेडी, तो ये हो गया 60 मीटर पर सेकंड की आपकी speed थी जब आप रेस्ट, रेस्ट से स्टार्ट किए, लेकिन वहाँ तक पहुँचने तक आपका जो फाइनल velocity हो गया 60 हो गया, तो कितने सेकंड में होगा, 3 सेकंड में, 3 से डिवाइड कर दीजिए तो ये आया 20 मीटर पर सेकंड, मतलब आपका हर सेकेंड, मतलब हर सेकेंड आपकी speed जो हो रहा था, मतलब एक सेकेंड में आपका speed आप 20 मीटर पर सेकंड बढ़ा रहे थे, याद रखिएगा। मतलब acceleration मतलब चेंज ऑफ speed. अगर हम कह रहे हैं कि भैया कि कोई ऑब्जेक्ट है वो रेस्ट पे था, ठीक है, 10 मीटर पर सेकेंड, और वो गया, मान लीजिए नहीं रेस्ट पे है तो 10 मीटर पर सेकेंड का है, 0 मीटर पर सेकेंड है, रेस्ट पे है, ठीक है, 0 मीटर पर सेकेंड की उसकी speed है, और वो कहीं तक पहुंचते हुए उसकी speed हो गया 20 मीटर पर सेकेंड, वो भी 2 सेकेंड में, ठीक है।
तो उसका मतलब speed बनने का गत कैसे, गति कितनी थी, तो दो से डिवाइड कर देंगे, मतलब हर अगर उसका दो सेकंड में ट्वेंटी मीटर पर सेकंड की speed बढ़ गई, मतलब उसका acceleration क्या है, टेन मीटर पर सेकंड का है। acceleration में लोगों को डाउट हो जाता है, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल हम इसके बारे में और डीपली आगे बात करेंगे। पहले हम आ जाते हैं, पहले तो आपको अब तक समझ में आ गया होगा कि acceleration आपका यहाँ पे एकदम अच्छे से क्लियर होने वाला है, ठीक है। आगे हम और अच्छे से इसके बारे में बात करेंगे। फिलहाल हम आ जाते हैं पहले speed, ठीक है। तो speed का पहले हम ये क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अब देखिए ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये क्वेश्चन कह रहा है an object travel 16 metre in 4 second and then another 16 metre in 2 second. मतलब कोई ऑब्जेक्ट है 16 मीटर चला 4 सेकेंड में, ठीक है, 16 मीटर 4 सेकेंड में चल रहा है, ठीक है, 4 सेकेंड में। फिर अनदर 16 मीटर मान लेते हैं, वो भी 4 सेकेंड में चल रहा है। तो हमारे distance का जो फॉर्मूला क्या होता है, speed, इसमें क्या रहा है, what is the average speed, speed का फॉर्मूला होता है टोटल distance, क्योंकि कई बार दो बार distance है, टोटल distance, टोटल distance को प्लस करेंगे, टोटल सेकंड को प्लस करेंगे, दोनों को डिवाइड कर देंगे, speed पता चल जाएगा। तो यहाँ पहले टोटल distance कितना है, total distance travels by the object is sixteen metre plus sixteen metre is equal to thirty two metre, total time taken is equal to four second plus two second plus six second, ठीक है। तो अब आप आइए इसको निकाल लेते हैं, ठीक है। तो speed का जो फॉर्मूला है, हम ये speed नहीं, हम we we लिख रहे हैं, क्योंकि जिससे इसको denote, v is equal to S upon T, total S, ठीक है। या तो आप ये भी फॉर्मूला लिख सकते हैं, average speed is equal to total distance travelled upon total time taken, ठीक है। तो टोटल distance हो गया 16 plus sixteen is equal to, यहाँ पे हमने प्लस ऑलरेडी कर दिया तो 32 लिख देते हैं, और total time taken taken is equal to six second, इसको डिवाइड करते हैं तो 6 के टेबल में 32 कितने बार में आता है, सिक्स सेवन सिक्स फाइव या थर्टी फाइव होता है, तो ये लगभग पॉइंट में जाएगा। तो इसका जो आंसर आएगा, जो आप डिवाइड करेंगे तो आएगा 5.33 मीटर पर सेकेंड, जो एवरेज speed आ जाएगा, ठीक है। मतलब अगर आप यहाँ से यहाँ तक 16 मीटर 32 मीटर इतने इतने सेकंड में मतलब चल रहे हैं, तो आपकी हर सेकंड की जो speed है वो 5.33 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। आप ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। तो आपको speed से रिलेटेड डाउट क्लियर हो गया, और मैंने ये भी बता दिया कि speed हो, इसको आप इससे डिनोट करेंगे v से, तो इधर velocity मत समझ ले, क्योंकि हम इसको इंटरचेंजेबली, क्योंकि ज़्यादा फ़र्क इसमें नहीं होता है, आप एकदम क्लियर रहिए। अभी क्या फ़र्क होता है हम आगे ही बता देते हैं आपको, कोई दिक्कत नहीं होने वाला, ठीक है, एकदम आपको क्रिस्टल एंड क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो आइए देख लेते हैं velocity. velocity पढ़ेंगे तो speed और velocity में क्या डिफरेंस है वो पता चल जाएगा, ठीक है। अब देखिए velocity का फॉर्मूला होता है v, velocity का फॉर्मूला होता है displacement अपॉन टाइम, ठीक है, displacement, बस बस यहीं पे आपको डिफरेंस समझ में आया, displacement अपॉन, जैसे speed का, speed का हो रहा था distance अपॉन टाइम, ठीक है, distance अपॉन टाइम, यहाँ पे है displacement, ठीक है, क्या है बेसिकली displacement. और ये displacement है क्या, तो इसके लिए आपको जानना होगा distance वर्सेस displacement होता है, इन दोनों में क्या एक्चुअल में डिफरेंस है, ठीक है। अब देखिए इसके लिए हम आपको क्लियरली बता देते हैं। मान लीजिए ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, ये सी पॉइंट है, ये डी पॉइंट है, ठीक है। इन दोनों का distance ट्वेंटी है, इन दोनों का टेन सब मीटर में है, ठीक है। सीधी नहीं बन रही है तो सीधा बनाते हैं, टेन मीटर, और यहाँ पे भी ट्वेंटी है क्योंकि स्क्वायर टाइप का है ना, ट्वेंटी मीटर। फिर यहाँ से यहाँ तक, फिर हम वापस अपने जगह आप सीधा इसको बना लीजिए, ठीक है। अरे यार, ठीक है, ये टेन मीटर, ठीक है। तो अब देखिए, अगर हम कहेंगे अच्छा यहाँ पे बताइए कोई जो ऑब्जेक्ट है यहाँ से यहाँ गया, यहाँ से यहाँ से गया, यहाँ से यहाँ गया, यहाँ से यहाँ से, तो distance कितना होगा? तो आप कहोगे सर ट्वेंटी प्लस टेन थर्टी, फिर उसमें ट्वेंटी प्लस कर देंगे तो आ जाएगा फिफ्टी, फिर टेन प्लस में से, तो आप कहोगे सर distance, टोटल distance तो समझ में आ रहा है, तो जो टोटल distance है बेसिकली वो है सिक्सटी मीटर, ठीक है। लेकिन हम कहेंगे अच्छा बताइए displacement कितना है, तो देखिए displacement जो है थोड़ा हटके, इसका ये है कि आप कितना हिले हो यहाँ से, ठीक है। ये कह रहा है, ये थोड़ा बेवकूफ़ टाइप का होता है displacement, ये कह रहा है कि आपको जब यहाँ वापस आना ही था तो गए क्यों, सीधा कॉन्सेप्ट है। हम तो अपने आप को जीरो मानेंगे, तो displacement की वैल्यू जो हो गई जीरो हो गई, क्योंकि आप ऐसे गए, ऐसे गए, ऐसे ऐसे आ गए, यहीं जीरो आ गए, तो यहाँ पे displacement हो गया जीरो। अगर मान लीजिए तो कब distance और displacement बराबर हो जाता है, मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट यहाँ से यहाँ तक ट्रैवल किया, ठीक है, तो distance twenty metre, displacement metre, क्योंकि यहाँ जाके यहाँ पे रुके, जहाँ पे आप स्टॉप हो रहे हैं, जहाँ पे आपका लास्ट डेस्टिनेशन है उसको कहते हैं displacement, ठीक है। मान लीजिए अगर आप यहाँ पे क्या हुआ, distance भी ट्वेंटी मीटर हो गया है, ये अगर कोई ऑब्जेक्ट यहाँ से यहाँ तक ट्रैवल किया तो distance भी क्या हो गया, ट्वेंटी मीटर हो गया displacement. लेकिन अगर मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट यहाँ से यहाँ ट्रैवल किया, फिर यहाँ से यहाँ तक ट्रैवल किया, फिर यहाँ से यहाँ तक ट्रैवल किया, तो distance हो जाता है ट्वेंटी ट्वेंटी टेन, मतलब यहाँ पे distance जो हो जाता है, मतलब एस को इसको डिनोट करते हैं, लेकिन आप कंफ्यूज ना हो तो हम डी ही लिख देते हैं, ठीक है। तो यहाँ या तो ऐसा स्लैश मार के एस, ठीक है, तो हमारा जो distance है वो बेसिकली हो गया फिफ्टी मीटर। लेकिन displacement भाई साहब कहेंगे नहीं, आप ऐसे गए, ऐसे गए, ऐसे गए, हमारे हम जहाँ खड़े थे आप वहाँ से किधर के साइड हो, मतलब हमको नहीं, मतलब गली ऐसे गई है, ऐसे गई है, ऐसे गई है, उससे नहीं मतलब। मान लीजिए यहाँ पे शॉप है, आपको यहाँ तक जाना जरूरी था, कभी-कभी होता है कि वो इधर से नज़दीक होता है लेकिन रास्ता नहीं होता, तो displacement कहेगा हमको रास्ते से मतलब ही नहीं है, आप यहाँ है, वो फ्लाइट वाला रूट फॉलो करता है, ठीक है, फ्लाइट वाला, आप हम यहाँ पे थे, displacement कह रहा है यहाँ से हम कहाँ तक गए, टेन मीटर, तो हम displacement जो है डी, displacement जो है बेसिकली क्या हो जाएगा यहाँ पे टेन मीटर।
displacement हो गया टेन मीटर, ठीक है। और displacement तो समझ में आया आपको distance और displacement. अब देखिए मान लीजिए कोई और, ये मान लीजिए ऐसा एक और एग्जांपल, ए से बी पॉइंट आप ट्रेवल करें, मतलब वो देखिए आप सोच रहे हो हम यहाँ डायरेक्शन कैसे इंक्लूड करें, ये डायरेक्शन ही देख रहा है नहीं ऑब्जेक्ट, ये यहाँ खड़ा होकर कह रहा है आप ऐसे गए ऐसे गए, हमसे मतलब नहीं, ये डायरेक्शन किधर, आपको जाना किधर है, तो कहीं ना कहीं ये डायरेक्शन देख रहा है, तो इसीलिए इस इसमें डायरेक्शन इंक्लूड होता है, ठीक है। अगर हम कह रहे हैं कि हमारी velocity है इतनी, तो इसका मतलब हम फ्लाइट वाला रूट फॉलो कर रहे हैं, ठीक है, फ्लाइट वाला, ठीक है, speed वाला नहीं, distance नहीं, गली ऐसे ऐसे घूम के जाना है उससे नहीं मतलब। अगर हम कह रहे हैं हमारा velocity इतना है तो फ्लाइट वाला। कभी कभी speed और velocity वर्ड को इंटरचेंजेबली यूज़ किया जा सकता है, आ, का, किया जा, जाता है, ठीक है। तो उतना इसके क्रक्स में जाएंगे तो मतलब एकदम डीपली जाएंगे तो इनमें डिफरेंस होता है, लेकिन लोग उसको इंटरचेंजेबली यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। तो ये भी बात आप याद रखिए। कह देते हैं अरे भाई distance ही ट्रैवल कर करें हैं, लेकिन कह देते हैं हमारी velocity इतनी थी, ठीक है। तो लेकिन अगर डीपली जाए, जैसे हिंदी में बहुत सारी लैंग्वेज हम यूज़ करते हैं, लेकिन अगर उसके क्रक्स में जाएँ, उसमें डेप्थ में जाएँ, तो कहीं कहीं ना कहीं वो गलत हो जाती है, लेकिन लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। अगर यही हम यहाँ पे क्रक्स की बात करें क्योंकि हम पढ़ा रहे हैं, अगर हम क्रक्स में जाएंगे distance displacement में ये फर्क है कि डायरेक्शन की, ये वेक्टर क्वांटिटी है, ये डायरेक्शन को देखता है, फ्लाइट रूट फॉलो करता है, फ्लाइट वाला रूट, ठीक है, फ्लाइट वाला रूट बेसिकली ये फॉलो कर रहा है, ठीक है। अब देखिए मान लीजिए एक ऑब्जेक्ट है, ए से बी गया, ठीक है, ट्वेंटी मीटर distance है, फिर ये आप यहाँ से गए, फिर रुके नहीं, फिर वापस आ गए ट्वेंटी मीटर, तो कहा चलो ठीक है, तो आप ये आप वापस आ गए तो आपका जो distance हो गया ट्वेंटी ट्वेंटी फोर्टी हो गया, लेकिन displacement यहाँ पे जीरो हो गया, ठीक है। लेकिन आप वापस आए फिर रिवर्स में चले गए टेन मीटर मान लीजिए, तो displacement कहेगा पहले तो आप ऐसे, पहले आप ऐसे गए तो displacement का मुंह जो था इधर के साइड था, ठीक है, इधर के साइड, तो आप ऐसे गए, फिर ऐसे आए, फिर पीछे चले गए, तो ये डायरेक्शन बता रहा है ना, तो ये कह देगा displacement हो जाएगा, तो कभी यहाँ से अब यहीं तक ये जोड़ेगा कि भाई यहीं पे जाना था तो सीधा ऐसे जाना चाहे तो ऐसे से ऐसे क्यों गए, ठीक है, एक बार ऐसे गए फिर यहाँ से रिवर्स आ रहे हो ऐसे, तो हम इसको minus ten metre per second, मतलब displacement can be zero, अरे सॉरी जीरो हो सकता है, plus as well as negative में भी जा सकता है। मतलब अगर निगेटिव में जा रहा है, हम कह रहे हैं displacement निगेटिव में जा रहा है, मतलब कहीं ना कहीं वो बता रहा है कोई ऑब्जेक्ट ऐसे गई, मतलब मेरे आगे के साइड, फिर वो पीछे के साइड आ गई, तो कहीं ना कहीं displacement के थ्रू हम आ, अगर कोई displacement माइनस में है तो कहीं ना कहीं हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो साउथ में गई है, मतलब कहीं ना कहीं यहाँ डायरेक्शन का खेल है, ठीक है, कहीं ना कहीं इससे हमें डायरेक्शन पता चल रहा है, ठीक है। तो velocity निकालने का फॉर्मूला हो जाता है displacement अपॉन टाइम, तो यही इनके बीच में डिफरेंस हो जाता है बेसिकली, ठीक है। अब जब इसको हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे इससे रिलेटेड तो आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है।
इस क्वेश्चन को देख लीजिए, ठीक है। ये भी आपका जो class 9 का motion चैप्टर उसका एग्जाम्पल का क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें क्या है, उषा स्विम करती हैं nineteen nineteen metre long pool, pool, ठीक है, स्विमिंग पूल है, ठीक है, तो 19 मीटर लॉन्ग है, ठीक है, बेसिकली क्या है 19 मीटर लॉन्ग। अब उषा जी स्विम करती है, एक बार इधर जाती हैं ऐसे, फिर ऐसे रिवर्स आती हैं, ठीक है। तो इन्होंने अब distance कितना हो गया यहाँ पे डी मतलब S, S is equal to कितना हो गया 180 मीटर, ठीक है, ठीक है। तो अगर यहाँ पे कह रहा है एवरेज speed और एवरेज velocity दोनों निकालने के लिए, ठीक है,
ठीक है, आपको समझ में आया कि नहीं? तो जो न, जो पोल है बेसिकली 19 मीटर लॉन्ग है और ऊषा ने स्विम किया इधर से उधर तक, ठीक है। तो टोटल उन्होंने distance ट्रैवल कर लिया वन एक सौ अस्सी मीटर, ठीक है। तो इसमें अगर speed हमको निकालने का है, speed का फॉर्मूला है distance अपॉन टाइम, ठीक है। और velocity, एवरेज velocity का फॉर्मूला है, तो एवरेज velocity का फॉर्मूला है बेसिकली displacement अपॉन टाइम, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे जो distance है बेसिकली 19 मीटर ऐसे गए, 19 मीटर ऐसे हैं, तो distance हो गया 180, 180। और जो उन्होंने टाइम लिया वन मिनट, वन मिनट, तो इसकी एसआई यूनिट होती है मीटर पर सेकंड, तो इसको 1 मिनट को जो हम सेकंड में कन्वर्ट करेंगे जो आ जाएगा 60 सेकंड, ठीक है। और यहाँ पे देख लीजिए displacement कितना है, displacement गई यहाँ से फिर वापस आ गया, displacement जीरो, टाइम भी वही सेकंड लगा। तब जब यहाँ पे हम इसकी speed निकालेंगे तो speed आ जाएगा सिक्स थ्री एटीन, थ्री मीटर पर सेकेंड की इनकी speed है। लेकिन displacement क्या है, displacement is equal to zero metre per second. तो हम बेसिकली लिख देंगे यहाँ पे उषा ने इतना ट्रैवल किया था, ठीक है, कवर्ड distance वन इतना, फिर इनका जो आंसर आएगा बेसिकली एवरेज जो speed आएगा वो होगा 3 मीटर पर सेकेंड का, हर velocity will be zero metre per second, क्योंकि गई वापस आ गई, ठीक है। तो आपको जो speed और velocity का कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो गया, ठीक है। अब हम आगे के चैप्टर में क्या होगा, acceleration को डील करेंगे। जब हम acceleration को डील करेंगे तो हम A V minus U upon T का फार्मूला के बारे में बताएं। फिर हम फिर अगर कोई ऑब्जेक्ट यहाँ से यहाँ तक ट्रैवल किया, मान लीजिए उसकी इनिशियल velocity कुछ थी, फाइनल velocity कुछ थी, टाइम कुछ लिया, तो और उसकी, तो इसमें पूछ सकता है कि भाई अभी तो acceleration पूछ रहा था, change in velocity change in speed, लेकिन पूछ सकता है चलो ठीक है रेस्ट पे था, velocity इतना कवर किया, तो बताइए इतना distance कितना कवर, एस पूछ सकता है। तो एस का फॉर्मूला था S is equal to U T plus one by two का ए टी स्क्वायर। ये फॉर्मूला बना कहाँ, ये फॉर्मूला कहीं और से नहीं बना, बेसिकली जो speed is equal to distance upon time होता है, और बस D is equal to S T, ठीक है, यहीं से फॉर्मूला बना और यहीं से ये पूरा फॉर्मूला बन जाएगा, हम आपको अगली वीडियो में बना देंगे। फिर उसके बाद एक और formula two S is equal to V square minus U square, ये फॉर्मूला कहाँ से आया, कैसे आया, एकदम डीपली एकदम आपको बेसिकली बस ये समझना है फॉर्मूला कहाँ से आया। उसके बाद फिर आपको सिर्फ इस फार्मूला का यूज़ करना है, बार बार इसको खोजना नहीं है फार्मूला कैसे बना। एक बार हम समझा देंगे फार्मूला कैसे बना, फिर आपको अगर distance पूछता है तो ये फार्मूला लगा लेंगे, फिर हम बताएंगे ये वाला फार्मूला कब लगाएंगे, दोनों को आपको कब यूज़ करना है, क्योंकि दोनों निकालने का अलग-अलग मतलब, अ, होता है, उसमें हम आगे बता देंगे। क्योंकि जब टाइम दिया, जब टाइम नहीं दिया रहता है ये वाला फार्मूला लगाते हैं, जब टाइम दिया रहता है तो ये वाला फार्मूला लगाते हैं। तो हम आगे अच्छे से आपको बताएंगे। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में इसी टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।